नमस्कार मैं हूँ सुश्मेतियगी और आप देख रहें नजर टूडे आज के अपराद के कारेकरम में हम आपको एक ऐसे डॉन की कहानी दिखाएंगे जिसे शोशल मीडिया ने एक दूद बेचने वाले को नामी डॉन बना दिया देखा जाए तो नमबर दो का काम करने वाले या अपरादिक प्रवर्ति के लोगों को कैमरे से या मीडिया से दूर रहना पसंद होता है परन्तु देवा नाम का या सक्ष तो सोशल मीडिया द्वारा ही नामी डॉन बना दिया गया था राजस्थान में रहने वाला देवा नाम का सक्ष हर वो काम करता था जो उसे जुन के काले कारनमों से जोडता था देवा इन दो नमबर के कामों से जो भी पैसा कमाता था उसे वो अपने स्टारडम के लिए यूज करता था देवा के स्योशल मीडिया के करीब दो लाग से भी जादा फॉलोवर थे देवा की वीडियो को यूटूब से लेकर अलग-अलग प्लेटफॉर्म पर चन्द घंटों में ही लाखो लाइक व्यूज मिल जाया करते थे देवा अपनी जिन्दगी बिल्कुल एक फिल्म अभिनेता की तरह जीता था देवा ने अपनी नीजे जिन्दगी को भी फिल्मी स्टाइल से ही जिया उसने दो शादिया की उसकी दो पत्निया हैं जो बहुत ही प्यार से एक साथ रहती हैं उसके चार बेटियां भी है देवा को फोटोग्राफी का भी बड़ा शौक था उसने अपना एक परसनल फोटोग्राफर रखा हुआ था जिसके तहत वो अपने अलग अलग स्टाइल में फोटो और वीडियो शोशल मीडिया पर डाला करता था और अपने स्टाइल के लिए इतना मशूर था कि लोग लाखों की तादाद में उसे पसंद कते थे और लाइक भी किया करते थे पर क्या कोई जानता था कि एक दूद बेशने वाला इतना मशूर डौन बन कर ऐसी दर्दनाक मौत मारा जाएगा पर वो कहते हैं ना कि बुरे काम का नतीजा भी बुरा ही होता है वैसा ही देवा का भी हुआ उसका ही एक दोस्त उसकी मौत का कारण बन गया और वो भी वो दोस्त जिस पर देवा आँख बन कर भरोसा करता था चार अप्रेल के दिन जब देवा सैलून गया तो वहां उस पर हमला कर दिया गया और उसे मौत के घाट उदार दिया गया पुलिस की चानबीन के दोरान पता चला कि उसकी हत्या करने वाला कोई और नहीं वलकि उसका ही एक साथ ही है जिस पर देवा आँख बन करके भरोसा करता था जिसे अपना सच्चा दोस्त मानता था उसी ने उसकी हत्या करवा दी गोपाल नाम का यह सक्ष कुछ महीने पहले ही देवा की जिन्गी में आया और फिर दोनों की दोस्ती इस कदर बढ़ गई कि लोग इनकी दोस्ती की मिशाल देने लगे पर शायद कोई नहीं जानता था कि गोपाल ने दोस्ती देवा को मौत के घाट उतारने के लिए की है और फिर उसने चार अप्रेल को अपने इरादों को पूरा भी कर दिया और देवा की हत्या करवा दी देवा की हत्या बड़े ही फिल्मी अंदाज में की गई जैसे फिल्मी स्टाइल में जीता था वैसे ही मौत भी हुई देवा के गाउंवालों का कहना है कि देवा चाहे कितने ही बुरे काम करता हो पर उसने कभी भी किसी आम द्यक्ति को परिशान नहीं किया आखीर में वस इतना ही कहेंगे कि किसी ने कहा है कि एक गदार दोस्त से अच्छा हम सो दुष्मन बना ले नहीं तो अंजाम कुछ ऐसा ही होता है जैसा देवा का हुआ तो देखा आपने कैसे सोशल मीडिया ने दूद बेशने वाले एक आप इंसान को नामी डौन बना दिया लेकिन उसका अंत कितना दुखत हुआ हम ऐसे ही कुछ किसे लेकर आपके सामने हाजिर होते रहेंगे आप देखते रहें ये नजर टूडे नमस्कार